Now students ये क्वेश्चन देखिए सीबीएसई 2016 में आया है, कह रहा है कि थ्री कॉन्सेक्यूटिव नेचुरल नंबर। अब रुक जाओ, नेचुरल नंबर क्या होते हैं आपके बताइए? नेचुरल नंबर होते हैं आपके one two three four five six, है ना, ये सब, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स ही आपके क्या होते हैं, नेचुरल नंबर होते हैं, ठीक है ना। अच्छा, बहुत बढ़िया। अब देखो थ्री कॉन्सेक्यूटिव नेचुरल नंबर मतलब तीन लगातार आने वाले नेचुरल नंबर, तीन लगातार आने वाले कोई भी नेचुरल नंबर अगर आप सोचो, जैसे कि टेन इलेवन ट्वेल्व, ये जैसे हम सोच रहे हैं। अब बताओ टेन से इलेवन जाने में वन ऐड करना पड़ता है और इलेवन से ट्वेल्व जाने में वन ऐड करना पड़ता है, यानी कि अगर हमें three consecutive natural number assume करने हो तो अगर आप एक को x मानोगे तो नेक्स्ट को क्या मानोगे, x प्लस वन, है ना भाई। x में वन ऐड करोगे तो यहां पहुंच जाओगे, और फिर x प्लस वन में वन ऐड करोगे तो आप कहां पहुंच जाओगे, x प्लस टू पे, समझे भाई। x प्लस वन में वन ऐड करो तो x प्लस टू आ जाएगा, यानी कि थ्री कॉन्सेक्यूटिव नेचुरल नंबर आपको अज्यूम करने पड़ेंगे, तो आप x, x प्लस वन और x प्लस टू अज्यूम करोगे, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। So let the three consecutive natural number be, let the, अब ये सब थ्योरी वोरी आप लिखते रहना, मैं नहीं लिख रहा हूं, समझ जाना आप। थ्री नेचुरल नंबर आपके कॉन्सेक्यूटिव कौन कौन से हैं, ठीक है, एक है x और दूसरा है x प्लस वन। अब अपनी कॉपी में लिखेंगे एग्जाम में, let the three consecutive natural number be x, x comma x plus, sorry x comma x plus one and, and जो तीसरा है आपका कौन सा है वो x plus two, okay, so and, and x plus two, सही है, ये चीज हो गई। अगर आप चाहो तो इसको ऐसे ब्रैकेट में भी रख सकते हो, ठीक। अब सुनो क्या कह रहा है, कह रहा है कि such that the square of the middle number, अब ध्यान दो बच्चों, ये आपका मिडिल नंबर है, सही है, ये क्या है आपका x प्लस वन क्या है आपका, यही आपका क्या है, मिडिल नंबर है, यही आपका क्या है, मिडिल, बीच वाला नंबर है ना, मिडिल नंबर। अब सुनो ध्यान से क्या कह रहा है, कह रहा है कि such that the square of middle number exceed the difference of the square of the other two by sixty. ध्यान से स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से स्टेटमेंट को पढ़ेंगे बच्चों। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या हो रहा है समझना जरा, समझो समझो समझो। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि such that the square of the middle term, ठीक, तो मिडिल टर्म का जो स्क्वायर है यानी कि x प्लस वन का जो स्क्वायर है, सुन लेना ध्यान से पहले, मिडिल टर्म का जो स्क्वायर है इज, वो क्या होता है, एक्सीड हो जाता है। एक्सीड का मतलब बढ़ जाता है, एक्सीड हो जाता है, ध्यान से सुन लो, एक्सीड हो जाता है यानी कि बढ़ जाता है। किससे बढ़ जाता है, difference of the square of the other two numbers by sixty. अब आप इस क्वेश्चन को पहले इस तरीके से पढ़ो, कैसे, देखो आप इसको ऐसे पढ़ो, कैसे, square of the middle term exceeds, और ये चीज अभी मत पढ़ो, exceed the difference of the square of the number of the other two, ये मत, ये मत, ये इतना मत पढ़ो, आप बस ऐसे पढ़ो, क्या मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, बस उसको ही पढ़ना आप, ऐसे इसको पढ़ो, square of the middle term exceeds by sixty, मतलब समझो जो मिडिल टर्म का स्क्वायर है ना, मिडिल टर्म ले लिया, यानी कि मिडिल नंबर ले लिया एक्स प्लस वन, इसका जो स्क्वायर है इसका स्क्वायर कर दिया, ये एक्सीड कर जाता है। कितने से एक्सीड कर जाता है, यानी कितना ज्यादा है, 60 ज्यादा है, तो ज्यादा के लिए हम प्लस लगाते हैं, यानी कि ये किसी चीज से यहाँ कुछ फिल करना है हमको, यहाँ कुल कुछ फिल करना है, वो क्या फिल करना है वो मैं आपको बताऊंगा, और यहाँ प्लस सिक्सटी करना है। आपको समझ में आ रहा है? यहाँ कुछ फिल करेंगे भाई, अभी सुनो, अब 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 समझ में आ रहा है। कह रहा है square of the middle number, middle number का जो स्क्वायर है ना वो एक्सीड हो जाता है कितने से, 60 से। किससे एक्सीड हो जाता है उसको यहाँ फिल करना है। अब किससे एक्सीड हो जाता है वो यहाँ लिखा हुआ है, रेड कलर से मैं अंडरलाइन कर, कर रहा हूं, पढ़ लेना। किससे एक्सीड करता है, exceeds the difference of the square of the other two, मतलब यहां हमको क्या फिल करना है, यहां हमको फिल करना है difference of the square of the other two number. सुन लिया ध्यान से, सुन लिया? जो मिडिल टर्म, जो मिडिल नंबर है उसका जो स्क्वायर है वो 60 से एक्सीड करता है, मतलब वो 60 एक्सीड करता है, 60 ज्यादा है, किससे, इससे, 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 यानी कि difference of the square of the other two number. तो यहां आप ये फिल कर दीजिए। अब ध्यान से चेक करो क्या फिल करोगे यहाँ, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, मिडिल टर्म का स्क्वायर is equals to, अब यहाँ क्या करना है, difference of the square of the other two number. तो अदर टू नंबर आपके कौन से बच गए, एक तो ये वाला भाई मिडिल वाला ये, और ये एक, और ये लास्ट वाला, ठीक। इनका स्क्वायर करके हमें डिफरेंस करना है, इनका स्क्वायर करके हमें क्या करना है, डिफरेंस करना है। अब सुनो जरा, डिफरेंस आप लोगे कैसे, बड़े वाले में से आप किसको घटाओगे, छोटे वाले को, याद रखना। तो इसका स्क्वायर कितना होगा, एक्स प्लस टू का स्क्वायर और माइनस इसका स्क्वायर कितना होगा, एक्स स्क्वायर। समझ में आई बात? ये क्या लिख दिया मैंने, ये लिख दिया difference of the square of other two number, other two numbers के स्क्वायर किया और उसका डिफरेंस ले लिया, एक्स प्लस टू का स्क्वायर और एक्स स्क्वायर करके इसका डिफरेंस ले लिया, यानी कि माइनस कर दिया, और प्लस में 60 तो एज इट इज रहेगा। ये लीजिए, ये बन गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। बस यहीं तक पहुंचना हमारा मेन टारगेट था, अब तो हो ही जाएगा। बताइए किसी को कोई डाउट है इक्वेशन बनाने में? बताइए स्टूडेंट्स, इक्वेशन बनाने में कोई डाउट है किसी को? ये बहुत मेन काम था इस क्वेश्चन में, नहीं डाउट था, नहीं डाउट है, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, अब तो कुछ बचा ही नहीं, अब तो सॉल्व कर लो, ठीक। चलो तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है बच्चों, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, सही है, तो एक्सपेंड कर दो उसको, तो क्या हो जाएगा यहां से, ध्यान से चेक करना, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, a square यानी कि एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर कितना आ जाएगा वन, और plus two into a into b यानी कि two into x into one two x, okay. और इज इक्वल्स टू में ध्यान देंगे बच्चों एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, तो a square plus b square plus two a b, a की जगह एक्स यानी कि एक्स का स्क्वायर और प्लस बी, बी का स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर फोर और plus two into a into b करोगे यानी कि two into x two x और इंटू में टू फोर एक्स, ये लो, ठीक, और माइनस का एक्स स्क्वायर, सो माइनस का एक्स स्क्वायर, ओके, और प्लस का सिक्सटी, प्लस का सिक्सटी, ये लीजिए।
सही है स्टूडेंट्स, अब ध्यान दें, ये पॉजिटिव, सॉरी यहाँ पे आओ, ये पॉजिटिव एक्स स्क्वायर है, ये नेगेटिव एक्स स्क्वायर है, कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से आपके पास बचेगा क्या, एक्स स्क्वायर और प्लस वन और plus two x is equals to में बच्चों ना, yes four plus sixty, sixty four तो ये हो जाएगा और प्लस फोर एक्स बच गया, सही है। अब यहाँ से देखो ये हो गया एक्स स्क्वायर। अब ध्यान देना बच्चे, ध्यान से, ध्यान से, एक्स वाले टर्म देखो, ये टू एक्स है और फोर एक्स को लेफ्ट में लेके आओगे तो क्या हो जाएगा, two x minus four x minus two x, check कर लेना, टू एक्स और minus four x, minus two x बचेगा लेफ्ट में, उसके बाद ये प्लस का वन है और सिक्सटी थ्री लेफ्ट में आएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी कि माइनस का sixty three is equals to zero. समझ गए ना भाई, सिक्सटी फोर को लेके आओगे वन के पास तो one minus sixty four minus sixty three is equals to zero. तो ये बन गई आपकी क्या, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक। तो चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। क्या है, x square minus two x minus sixty three is equals to zero. Okay, now अब लास्ट टर्म को स्टार्टिंग वाले से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, साइन के साथ minus sixty three into x square minus sixty three x square, middle term क्या है, माइनस टू एक्स। अब माइनस टू एक्स को ऐसे दो पार्ट्स में स्प्लिट करिए बच्चों कि एडिशन पर माइनस टू एक्स आ जाए, मल्टीप्लिकेशन पर कितना आ जाए, उतना ही जितना लास्ट वाले को स्टार्टिंग वाले से मल्टीप्लाई करने पर आया, यानी कि minus sixty three x square आ जाए, ठीक। तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप क्या करोगे, इस सिक्सटी थ्री के प्राइम फैक्टर कर लो, आता है करना, बताओ क्या हो जाएगा, थ्री से जाएगा, थ्री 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 टू जा और थ्री वन जा, फिर थ्री से जाएगा बच्चों थ्री सेवन जा और फिर सेवन वन जा, चेक कर लो, थ्री थ्री जा तो दे देगा आपको क्या, नाइन, और बच गया सेवन अकेला। अब बताओ, अब बताओ बच्चों, नाइन सेवन जा कितना होता है, सिक्सटी थ्री, और नाइन माइनस सेवन टू होता है, तो बात तो बन जाएगी। अब बस आपको साइन डिसाइड करना है, नाइन को हम नेगेटिव रखेंगे सो माइनस का नाइन एक्स, और सेवन को हम पॉजिटिव रखेंगे क्योंकि हमें क्या चाहिए, माइनस का टू एक्स चाहिए, ठीक। और आप चेक कर लो, माइनस नाइन एक्स को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे सेवन एक्स से बच्चों तो आपको minus sixty three x square ही तो मिलेगा, ठीक। तो बिल्कुल सही हमने किया है। तो आ जाइए यहाँ पर वापस, एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, माइनस नाइन एक्स और प्लस सेवन एक्स और माइनस का sixty three is equals to zero. अब इन दोनों में से कॉमन होगा x, so x minus nine और इन दोनों में से कॉमन होगा सेवन, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स माइनस नाइन, ये लीजिए, is equals to zero, correct. Now ये फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म, यहाँ से एक्स माइनस नाइन बच्चों कॉमन हो जाएगा, ब्रैकेट में बचेगा यहाँ फर्स्ट टर्म में एक्स और plus seven is equals to zero, सही है। अब x माइनस नाइन को एक बार जीरो रखोगे तो यहाँ से x is equals to nine आ जाएगा, और एक बार बच्चों आप x प्लस सेवन को जीरो रखोगे, सही है, तो x is equals to minus seven हो जाएगा। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, ये जो माइनस सेवन है इसको रिजेक्ट कर दोगे, ये वैल्यू नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि x क्या था, एक नेचुरल नंबर था और नेचुरल नंबर नेगेटिव हो नहीं सकता, ठीक, यानी कि x का वैल्यू कितना है आपका, नाइन है, ओके। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स जो फ़र्स्ट नंबर है वो क्या हो जाएगा आपका? फ़र्स्ट नेचुरल नंबर हो जाएगा आपका एक्स, है ना? और एक्स कितना था? नाइन। नेक्स्ट नेचुरल नंबर हो जाएगा सेकंड वाला आपका, सेकंड जो कॉन्सेक्यूटिव नेचुरल नंबर था वो था एक्स प्लस वन, यानी कि नाइन प्लस वन टेन। और लास्ट वाला यानी कि थर्ड नेचुरल नंबर हो जाएगा आपका क्या? एक्स प्लस टू, यानी कि एक्स की वैल्यू रखो कितनी, नाइन प्लस टू कितना आ जाएगा? इलेवन। तो आंसर आ गया आपका three consecutive natural numbers are are nine comma ten and eleven. तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को हैंडल करेंगे। ओके, कर लीजिए।